आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी बिना लेब टेक्निश्यन के अस्पताल में आने वाले मरीजो को स्वास्त केंद्र के मेडिकल आफिसर डॉक्टर नरेंद्र मिश्रा से लगातार यहां लेब टेक्निश्यन की नियुक्ती की जाए की मांग कर रहे थे देनिक भासकर निधी हॉस्पिटल में स्वास्त सुविधाओं की कमी को लेकर मुख्य रूप से समाचार प्रकाशित किया गया था डॉक्टर मिश्रा ने जल्द ही यहां लेब टेक्निशियन की प्रती न्यूकती के लिए लोगों को आश्वस्त किया साथ ही चिकितसा पतादिकारी डॉक्टर नरिंद्र मिश्रा ने बताया कि 18 से अधिक बिमारियों की जाश शुरू के बाहोने के बाद शेत्र और आसपास के करीबन 50 से अधिक गाउं के मरीजों को लेब टेक्निशियन का बहुत ही लाप मिलेगा इस अवसर पर डॉक्टर नीतु कोलारे राकी कुश्वा ललीता भाबर मन्जु चोहां जैगिशन सहित स्टाफ की कर्मचारी मौजुद थे मनोज बेरागी की रिपोर्ट जो महानुभाव है सभी का परावर योगदान रहा है कि जो मेरे कदम से कदम मिला करके इस मांग को उठाते रहे और आज हमारे अधिकारियों ने हमें एक लेब टेक्निशन प्रदान किया है साथ में हमारे लिए यहां पर एक ही सिस्टर थी जो दिन राठ डिलेवरी कराती आज हमारे लिए एक लेब टेक्निशन के साथ एक सिस्टर के भी पदिस्थापना हुई है जो आप सभी के सामने से मक्षो को बश्तित है इसके लिए मैं अपने समस्तर बारे श्रादिकारियों को बहुत-बहुत धनवाद देता हूं और समस्तर ग्रामिर जनों को आम जनता को बहुत-बहुत बदाई धन्यवाद और आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब को कुल कुन सी जाज होगी है यहां पर लगभग जो है सीवीची हीमोगलोविन बिडाल एजबी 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 एजबी